सवाल कर सकते हैं, मैं एक नंबर एक से सुख धरम में पुनरजनम मना जाता है हिन्दू धरम में भी पुनरजनम मना जाता है क्या इसलाम धरम इसको मानती है मैं पृतपाल सिंग सिलिगुरी चाया हूँ आपसे जिग्यासा रखता हूँ अपने तक्रीर में इसका जवाब दे दिया है लेकिन पिर भी जिग्यासा है तो मैंने पूरा जवाब दिया किस पॉइंट पे जिग्यासा है आपको पुनर का मतलब नेक्स्ट जनम मतलब बर्थ नेक्स्ट बर्थ इसलाम भी इसमें मानता है कि इस दुनिया के बाद हम नेक्स्ट दुनिया में आएगे यह वेद कहता है, इसमें मुझे कोई डाउट नहीं, कोई शक्त नहीं, लेकिन यह जो वजूद में आया सम्सकारा, इसका जिकर वेद में नहीं है, यह हिंदू पंडितों ने कहा सम्सकारा के बारे में, क्यूंके वो यह नहीं समझा सकते थे, कि लोग क्यों गरीब पैदा हो होते क्यों लाचार पैदा होते क्यों कंजनेटल हाट से तो यह नहीं पता होने के वज़े से फिलोसोफी हुजूद में आई लेकिन वेद में सिर्फ लिखाए कुनर जरम जो कुरान लिखाए कि दर्म में लिखाए कि मुझे कोई तरह दे लेकिन यह मानना के बर्थ फिर फिर बर्थ फिर दर्थ यह सैंटिफिकली मुम्किन ही नहीं है आई कें गिव यू एनदर कोटेशन वाइट पॉसुबिल आप समझे ना तो किस लॉजिक पर आप संतुष नहीं है आपसे जानना चाहता हूं कि जैसे सिख धरम में यह माना जाता है कि किसी व्यक्ति की मिर् पुनर जनम नेक्स्ट जिंदगी कईना कई यहाँ पुड़ा हुआ है अमेरिका में कौर लेंगा घिक किदर भी वेद में नहीं लिखा है ये पंडितों ने अपनु तरफ zerवे पेस किया है पुनर जनम जो कुरान में है और वेद में है उसके मानी नेक्स लाइफ यह हम मानते है लेकिन कहीं न कहीं यहां लेंगा ने एक जगा आखरत में और क्यूंके scientifically यह लोग जो कहते समस्कारा कि आप अच्छे काम करेंगे तो आप स्वार्ग में जाएगे स्वार्ग में जाएगे तो स्वार्ग में जाएगे तो आने की जरौत क्या फिर स्वार्ग में रहे न अच्छा ना धरती पर क्यों आएगे फिर कुछ मदब में स्वार्ग में जाके फिर वापिस आते अगर स्वर्ग में जाके इनाम मिल गया तो यहां वापिस क्या आते अगर नर्क में गये तो वापिस जिन्दगी में आके फाइदा क्या अगर आपको सदा मिल गई तो यहां फिर आपा के क्यों कुटा बिली बनते अगर आप देखेंगे आज दुनिया में क्राइम बढ़ आए कर घट रहा है बढ़ आप मानते ना बैभी मानता हूँ ये जो घटने चाहिए लेकिन ए घट रही है उसका मतब लॉजिक गलत है ना आपकी जिया वारा अपर तो यह लॉजिक है ना आप मान गए तो कबूल करो भी चो पुनर जनम है वेद में सिक इजब में इसलाम में यक्सा है क्या अगले बाफ जियेंगे एक बार मनेंगे अगली पास आपका हिसाब किताब होएगा डे और जज्जमिंट और फिर आप हिसाब किताब के इसाब से जैसे आपने अमाल किये जैसे आपने कर्म किये इस दुनिया में उस तरीके से आप स्वार गया नरक में जाएंगे